नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं KHETI KI GYAN यूट्यूब चैनल। तो किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indofil कंपनी के Maximate fungicide के बारे में। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इसमें क्या टेक्निकल दिया गया है और इस फंगिसाइड को हम किन किन फसलों में छिड़काव कर सकते हैं और ये फंगिसाइड हमारे फसल पर कैसे कार्य करता है और ये फंगिसाइड किन किन बीमारियों को पूरी तरह नियंत्रित करता है और इसके डोज, प्राइस और रिजल्ट टाइम के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतिम तक देखें और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ऐसी कृषि संबंधित नई नई जानकारी पाने के लिए। तो किसान भाइयों, Indofil का Maximate fungicide दो शक्तिशाली फंगिसाइड का मिश्रण है। इसमें टेक्निकल है cymoxanil 8% प्लस mancozeb 64% डब्ल्यू पी। ये फंगिसाइड एक वेटेबल पाउडर के फॉर्म में आता है, मतलब एक घुलनशील पाउडर के फॉर्म में आता है। ये एक कॉन्टैक्ट एंड सिस्टमिक फंगिसाइड है जो हमारे फसल पर सुरक्षात्मक और उपचारात्मक के रूप में कार्य करता है। इसमें जो टेक्निकल दिया गया है cymoxanil 8%, यह है कवक के जीवन चक्र में होने वाले न्यूक्लिक एसिड, एमिनो एसिड और अन्य संश्लेषण प्रक्रिया को रोकता है। cymoxanil हमारे पौधे के द्वारा बेहद जल्दी अवशोषित हो जाता है और ये बारिश में कम धुलता है। ओस्मायन अवधि के दौरान रोगों को नियंत्रित करता है और फसल पर नुकसान की उपस्थिति को भी रोकता है। और इसमें जो दूसरा टेक्निकल दिया गया है mancozeb 64%, यह एक डाइथोकार्बामेट ग्रुप का नॉन सिस्टमिक फंगिसाइड है जो कवक कोशिका में सल्फाहाइड्राल समूह में एमिनो एसिड और एंजाइम को बाधित करता है, जिससे फंगस निष्क्रिय हो जाता है और बाद में मर जाता है। Mancozeb कवक को मारने के साथ साथ हमारे फसल को मैंगनीज और जिंक जैसे सूक्ष्म पोषक तत्व भी प्रदान करता है, जिससे हमारा फसल हरा भरा दिखता है और हमारे फसल पर जिंक और मैंगनीज जैसे सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी देखने को नहीं मिलती है। और ये फंगिसाइड कुछ मात्रा में ट्रांसलामिनार के रूप में भी कार्य करता है। Maximate fungicide पशु पक्षी और लाभकारी कीटों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है और इस फंगिसाइड को हम आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले सभी इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड के साथ मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। अगर बात करें इसके रेन फास्टनेस के बारे में तो Maximate fungicide छिड़काव के 3 घंटे के बाद अगर बारिश होती है तब भी हमको इसका 100% रिजल्ट देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके छिड़काव के सटीक समय के बारे में तो किसान भाइयों, अगर आप इसका अच्छा रिजल्ट पाना चाहते हैं तो आप इसको आज प्रिवेंटिव, मतलब बीमारियों के आने से पहले इसका छिड़काव कर सकते हैं, या फिर बीमारियों के आने के 48 घंटे के अंदर, मतलब बीमारियों के आने के 2 दिन के अंदर अगर आप इसका छिड़काव करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और उसके साथ लंबी अवधि तक सुरक्षा भी देखने को मिलती है।
अगर बात करें इसके फसल छिड़काव के बारे में तो maximate fungicide को हम टमाटर, आलू, अंगूर, खीरा के अलावा अन्य अन्य सभी सब्जी वर्गीय फसल और अनाज वर्गीय फसलों में हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अगर बात करें इसके बीमारी नियंत्रण के बारे में तो Maximate fungicide late blight, downey mildew, foot rot, root rot, seedling blight, damping off और फॉलियर ब्लाइट जैसे बीमारियों को पूरी तरह नियंत्रित करता है। अगर बात करें इसके डोज के बारे में तो maximate fungicide को 40 से 50 ग्राम प्रति 20 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें और प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में 400 से 500 ग्राम मिलाकर छिड़काव करें। इससे आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा आता है। और अगर बात करें इसके रिजल्ट टाइम के बारे में तो maximate fungicide का असर हमारे फसलों पर 15 से 20 दिन तक देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो maximate fungicide का जो 600 ग्राम का पैकिंग है वो आपको 800 से 900 रुपये में मिल जाता है। तो किसान भाइयों, मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें।